हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक कप मैदा से बहुत ही टेस्टी Laktha. अक्सर बच्चों क्या करते हैं, मार्केट जाते हैं या मेले में जाते हैं तो लकठे देखते हैं तो बोलते हैं मम्मा ये खरीद दो, और बहुत ही ज़्यादा महंगा मिलता है Laktha. तो घर पे आप बनाकर खिला सकते हैं या खा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक कप लेना है मैदा, उसमें डाल देना है एक चुटकी नमक और थोड़ा सा डालना है रिफाइंड ऑयल और इसका जो है मोयन लगा देना है, मतलब अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए, आप इसके जगह थोड़ा सा एक चुटकी बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं इसमें, ताकि ये अच्छे से फूल जाए। हलवाई बेकिंग सोडा डालते हैं, अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो इसे अच्छे से हमने मिक्स करके रेडी कर दिया है, मतलब कि गूंथ लिया है आटे। उसके बाद क्या करना है, एक लोई लेना है आपको, ये देखिए, और इसे अच्छे से मसलते हुए आटे को जो है हमने रेस्ट पे नहीं रखा हुआ है। चौकी लेंगे और चौकी पे इसको लोई बना लेंगे और लोई बनाने के बाद जो है बेलन के सहायता से इसकी रोटी बना लेंगे। एक बड़ी सी रोटी बना लेनी है आपको और पतले पतले स्लाइसेस में इसको कटिंग कर लेना है चाकू की सहायता से। देखिए छोटे बड़े पीसेस में आपको कटिंग कर लेना है, ये देखिए। और कटिंग करने के बाद एक थाली में आप ऐसे ऐसे निकाल कर इसको रख सकते हैं। ये एक पे एक चिपकते नहीं है क्योंकि इसमें जो है रिफाइंड ऑयल लगा हुआ है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से सारे आटे को जो है कटिंग कर लिया हुआ है। उसके बाद क्या करना है, गर्मा गर्म तेल में जो है इसे फ्राई कर लेना है और आंच को जो है एकदम मीडियम रखना है। पहले जो है तेल एकदम गर्म होना चाहिए, फिर इसको जो है आंच को एकदम लो पे रख देना है ताकि अच्छे से ये पक जाए। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर जो है कितना अच्छा आने लगा है और जब तक कि ये सुनहरे कलर में ना आ जाए तब तक इसको पकाते रहना है। तो यहाँ पे इसका कलर जो है एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया है, अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। तो इसको हम निकाल लेते हैं, साइड में रखते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पैन में डालना है पानी, दो चम्मच के लगभग, और एक मिट्टी को तोड़कर डाल लेना है। ये गुड़ है, हमारे यहाँ मीठा बोला जाता है इसे। और इसे अच्छे से पाक कर लेना है। पाक कैसे चेक करना है, पानी लेना है। अगर पानी में ना पाक जब डालेंगे तो गोली बन जा रहा है, टाइट हो जा रहा है, तो समझ जाइए पाक जो है अच्छे से परफेक्ट बना हुआ है। तो सारे लकठे को इसमें डालेंगे और इसे जो है गैस को हम बंद कर दिए हैं और अच्छे से इसे मिलाएंगे अच्छे से, जब तक कि ये सारे लकठे में जो है मीठे चिपक नहीं जाते हैं तब तक इसको मिलाते रहना है। ऐसे छोड़ेंगे तो एक पे एक जो है लकठे चिपक जाएंगे मीठे में। तो अलग-अलग रखने के लिए जो है इसको मिलाते रहना है। तो यहाँ पे लकठे जो है बनकर तैयार हो गए हैं।
तो अगर आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हर रोज़ मेरे चैनल से आपको नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से मैदा का Laktha बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छे बनते हैं। इसे आप एक महीना तक आराम से खा सकते हैं फ्रिज में रख के, और अगर फ्रिज नहीं है तो दो हफ्ते तक आराम से इसे खा सकते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छे से ये लट्ठे बनकर तैयार हो गए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। है।